नमस्कार किसान भाइयों, मैं सूर्यदेवल फिर से हाजिर हूँ आपके अपने चैनल Agriculture Guruji में। आज हम बात करेंगे धान की फसल में लगने वाले माहू रोग के बारे में कि ये हमारी फसल को किस तरह से नुकसान पहुंचाता है, ये कैसे लगता है, इससे बचने के क्या उपाय हैं और हम इसमें कितना खर्चा किसान भाइयों को आ सकता है। तो किसान भाइयों, जो माहू ये धान की फसल में लगता है, ये धीरे धीरे लगना शुरू होता है और हमारी धान की फसल पहले पीली पड़नी शुरू होती है और धीरे धीरे ये सूखनी चालू हो जाती है, जिससे कि हमारे किसान भाइयों को बहुत ही ज़्यादा नुकसान हो जाता है। तो किसान भाइयों, यदि ये सूखनी शुरू हो गई है तब तो इसमें किसी भी इंसेक्टिसाइड का यदि आप उपयोग करते हैं तो इसका रिजल्ट इतना अच्छा नहीं आ पाता है जितना कि हमारे किसान भाइयों को चाहिए। किसान भाइयों, जैसे ही ये माहू का रोग लगना शुरू होता है उस टाइम पे यदि आप स्प्रे का प्रयोग करते हैं तब तो हमारी धान की फसल इससे बच सकती है, लेकिन यदि ये पीली पड़नी या सूखनी चालू हो गई है तब इसके बचने के चांस काफ़ी कम रहते हैं। पीली पड़ने में भी चांस है कि ये बच सकती है, लेकिन सूखने की जब एक कगार पर आ जाती है उस समय पर हम इसे नहीं बचा पाएंगे। तो इसके बारे में बात करते हैं कि इसके अंदर हम ऐसे किस स्प्रे का प्रयोग करें, ऐसे किस इंसेक्टिसाइड का प्रयोग करें जिससे कि हमारी धान की फसल में जो ये माहू रोग लगता है इससे किसान भाई बच सके। तो किसान भाइयों, इसके लिए आपको लेना है सिंजेंटा कंपनी का चेज नाम से आता है, ये सिस्टमेटिक इंसेक्टिसाइड होता है। आप ऐसा बिल्कुल ना सोचें कि मैं सिंजेंटा का प्रोडक्ट बता रहा हूँ तो सिंजेंटा कंपनी से हूँ, ये काफ़ी अच्छा है इसलिए मैं बता रहा हूँ। और ये अभी इंडिया में आए हुए लगभग इसे दो से तीन साल ही हुए हैं और पाँच साल तक इसे कोई भी कंपनी नहीं बना पाएगी, इसलिए मैं इसके बारे में आपको बता रहा हूँ। क्योंकि सिस्टमेटिक इंसेक्टिसाइड है ये लगभग तीन से चार दिन के अंदर काम करना शुरू कर देता है और जो ये काम करता है वो लगभग पंद्रह से बीस दिन तक ये काम करता है। जब आप इसका स्प्रे करेंगे तो स्प्रे करने के बाद ये इसे माहू को लकवा मार जाता है और जो इसके अंडे होते हैं ये अंडे नहीं दे पाता है। यदि मैं इसके खर्चे की बात कर लेता हूँ तो इसका जो खर्च यदि आपकी फसल पर आएगा वो लगभग सात सौ रुपये, छः सौ रुपये, छः सौ सात सौ रुपये प्रति एकड़ के हिसाब से इसका खर्च आ जाएगा। यदि इसकी डोज की बात करें तो इसकी डोज भी आप अस्सी से नब्बे एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से लगा सकते हैं। किसान भाइयों, यदि आपको मेरी जानकारी सही लगी हो, अच्छी लगी हो तो आप मेरे चैनल को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और मेरी वीडियो को शेयर कर सकते हैं। और यदि पसंद ना आई हो तो चैनल को आप डिस बस अनसब्सक्राइब भी कर सकते हैं। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय किसान।